Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्लिश का lecture video लेकर आ गया हूं। बहुत दिनों से आप लोग डिमांड कर रहे थे कि सर इंग्लिश का लेक्चर लेके आओ, काफी दिनों से नहीं बना था। मालूम है मुझे कि लगभग एक डेढ़ हफ्ते से हमने इंग्लिश का लेक्चर कोई भी डाला नहीं, लेकिन आप लोग की डिमांड को फिर से पूरा करने के लिए मैं लेकर आ गया हूँ फिर से आज एक बहुत ही बेहतरीन इंग्लिश का Grammar का lecture video. तो आज जो हम लोग का इंग्लिश का जो Grammar का lecture video का सीरीज जो है, आज हमारा थर्ड लेक्चर है, लेक्चर नंबर थ्री है, जैसे कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा। और आज का जो टॉपिक है उसकी बात करेंगे दोस्तों, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है और उसके ऊपर क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले टॉपिक है दोस्तों, जिसका नाम है uses of verb plus modal auxiliary. ये वर्ड आपने बहुत बार सुना होगा, आपने जब भी इंग्लिश का एग्जाम लिखा होगा क्वेश्चन पेपर में ये बहुत बार देखा होगा। साथ ही में जब भी आप कोई डाइजेस्ट या फिर जो भी पर्टिकुलर मटेरियल होता है, स्टडी मटेरियल होता है इंग्लिश का, जब फॉलो करते होंगे आपने देखा होगा कि ये जो वर्ब है और ये फिर modal auxiliary जो लिखा रहता है ये बहुत बार देखा होगा। तो ये एक्जैक्टली क्या होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग इसको सीधा सीधा नेग्लेक्ट कर देते हैं, बहुत सारे लोग छोड़ देते हैं सीधा सीधा, लेकिन दोस्तों बहुत ईजी होता है इसको सॉल्व करना, इसको करना। एंड दोस्तों आज का जो lecture video है ना, ये आपने अगर ध्यान से देख लिया तो आपको modal auxiliary क्या होता है, वर्ब के साथ में कैसे यूज करते हैं वो तो समझ में आ जाएगा, लेकिन साथ में आपको बेसिक लर्निंग स्किल यानी कि इंग्लिश बोलना सीखना है, इंग्लिश स्पीकिंग जो होता है ना, वो भी आपको आज बेसिक में सिखाने वाला हूं इसी के साथ में, क्योंकि दोनों एक दूसरे को इंटरकनेक्ट करते हैं। तो आपको थोड़ा सा आज बेसिक इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स भी समझ लो, एक तरीके का बेसिक मिलने वाला है। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत ही बेहतरीन होने वाला है, तो बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहली बात दोस्तों, क्या होता है यहाँ पे वर्ब और क्या होता है modal auxiliary, ये मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहली बात अगर हम बात करें कि वर्ब जो होता है नॉर्मली तीन फॉर्म में होते हैं, ठीक है ना। जो वर्ब होते हैं वो कितने फॉर्म में होते हैं, तीन फॉर्म में होते हैं। अगर हम बात करें verb is divided into three form, that is एक जो आपका फॉर्म होता है वो होता है आपका पास्ट, जो आपका हो चुका है, ठीक है ना। तो आपका एक वर्ब का फॉर्म होता है कि वर्ब जो भी रहेगा वो पास्ट में रहेगा। एक आपका वर्ब का जो फॉर्म होता है वो प्रेजेंट होता है, ठीक है, जो करंटली अभी चल रहा है, जिसको हम लोग बोलेंगे प्रेजेंट, ठीक है। एंड दूसरा जो होता है वर्ब का फॉर्म वो होता है पास्ट प्रिंसिपल, ठीक है। तो पास्ट पार्टिसिपल बोल सकते हो उसको आप, ठीक है, तो पास्ट पार्टिसिपल, ठीक है। तो ये ऐसा पार्ट होता है। तो नॉर्मली मैं आपको क्या बता रहा हूं कि वर्ब के तीन हिस्से होते हैं। अब इसके हिसाब से हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको आगे डिफाइन कर सकते हैं कि कोई भी एग्जांपल ले लो। लेट सपोज मैं आपको बात बताता हूं कि रन करना, ठीक है। तो रन करना क्या हो रहा है, हम लोग अभी रन कर रहे हैं, running that is known as present. आप क्या कर रहे हो, रन कर रहे हो, ठीक है ना। एग्जांपल के तौर पर मैं बता रहा हूं, आप लोग ध्यान में रखो, we can take various types of example. तो आप रन कर रहे हो, ये आपका प्रेजेंट हो गया। वही इसका पास्ट क्या हो जाएगा, क्या हो गया, अगर मैं बोलूंगा कि उसने रन किया था, हिंदी में अगर मैं बोलूं तो इंग्लिश में क्या हो गया, वो जो रन जो किया था वो क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा रैन में। तो हम लोग क्या यूज करेंगे यहाँ पे पास्ट में, आर ए एन रैन, ठीक है। तो जब भी हम लोग पास्ट के लिए यूज करेंगे तो रन का हो जाएगा रैन, प्रेजेंट में रन ही रहेगा। लेकिन अगर हम बात करें पास्ट प्रिंसिपल की, तो पास्ट प्रिंसिपल मतलब क्या होता है, यहाँ पे पास्ट से रिलेट करता है प्रिंसिपल, जो कि यहाँ पे प्रेजेंट का सिचुएशन बताता है हमें। और एग्जैक्टली हम लोग जो प्रेजेंट में रन यूज करते हैं तो यहाँ पे भी मुझे रन ही यूज करना पड़ेगा। इसका मतलब पास्ट मेरा रन था, प्रेजेंट भी रन हो जाएगा, पास्ट पार्टिसिपल भी क्या हो जाएगा, रन हो जाएगा। ये आप लोग को ध्यान में रखना। तो ये सबसे बेसिक एग्जाम्पल था। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल है, जैसे कि अगर मैं बात करूं कि प्रेजेंट में कुछ चीज रिंग होता है, ठीक है ना, R I N G ring, ठीक है ना, घंटी बजना रिंग होता है, तो प्रेजेंट में हो रहा है वो। तो वही अगर मैं बात करूं कि पास्ट में क्या हुआ रहेगा, वो रिंग का क्या हुआ रहेगा, तो वो हुआ रहेगा दोस्तों रंग, ठीक है, आर यू एन जी, ठीक है। तो ये रिंग प्रेजेंट में जो हो रहा था वो पास्ट में हो जाएगा रंग, एंड वही चीज पास्ट पार्टिसिपल क्या हो जाएगा, अभी तो आपको अंदाजा मिल गया होगा कि past participle is nothing but जो चीज प्रेजेंट में होता है उसको ही हम लोग कंसिडर करते हैं, तो ये भी हो जाएगा आपका रिंग। क्लियर है दोस्तों? तो मुझे लगता है ये आपका जो टॉपिक था that is the verb का जो क्लासिफिकेशन था, बेसिक क्लासिफिकेशन है ये कि according to the type of verb का फॉर्म जो होता है वो तीन टाइप का होता है, past form, present form and past participle form. तो ये तीनों फॉर्म क्या होता है ये आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बात कर लेते हैं, ये तो मैंने वर्ब की बात कर लिया क्योंकि हमारा टॉपिक है वर्ब और modal auxiliary, तो मैंने ये वर्ब बता दिया। वर्ब मतलब क्या होता है वो आपको पहले तो जब figure of speech, part of speech जब मैंने आपको पहला लेक्चर लिया था उसमें तो आपको बताया था कि वर्ब एग्जैक्टली क्या होता है। अब वर्ब के मैंने फॉर्म भी बता दिया, वर्ब क्या होता है वो आपको पता चल गया। अब मैं बात करूंगा यहाँ पे modal auxiliary की। तो ये जो modal auxiliary है वो क्या होता है इसकी मैं बात करूंगा। तो लेट्स रब दिस फास्ट, फिर आपको मैं फटाफट से कि modal auxiliary एग्जैक्टली क्या होते हैं, ये आपने सुना भी होगा पहले, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको नहीं पता होगा कि modal auxiliary क्या होता है, और इंग्लिश वो लोग इतना पढ़ते भी नहीं है। नॉर्मली बहुत सारे लोग को देखा है मैंने कि english Grammar को कभी वो लोग हाथ नहीं लगाते, एग्जाम के एक दिन पहले हाथ लगा लिया और सोचते हैं कि हम अच्छे मार्क्स स्कोर कर लेंगे। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होता है, english Grammar होता बहुत ईजी है, लेकिन अगर आप बिल्कुल देख के नहीं जाओगे, बिल्कुल उसका बेसिक नहीं पता रहेगा, तो आप अच्छे मार्क्स एग्जाम में स्कोर कर नहीं सकते। और नॉर्मली आपको पता होगा कि जो फाइनल एग्जाम्स होते हैं लगभग पंद्रह से बीस मार्क्स के सिर्फ grammer ही आ जाते हैं, आपको पता होगा दोस्तों, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। सेकंड चीज यहां पे मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों, जो कि है modal auxiliary. तो ये जो मैंने लिखा है यहां पे ऊपर हेडिंग जो डाला हुआ है modal auxiliary, इसका मतलब क्या होता है इसको मैं आपको बताऊंगा, ध्यान से देखना। तो modal auxiliary का बेसिक मीनिंग होता है दोस्तों इररेगुलर verbs, ठीक है ना। क्या होता है? इररेगुलर verbs. अब ये इररेगुलर verbs का मतलब क्या होता है, जैसे कि आपने वर्ब तो सुना होगा, जैसे कोई भाग रहा है, कोई भी एक्शन करता है, ठीक है ना, कोई भी एक्शन करता है तो उसको वर्ब बोलते हैं। भागना, स्पीक करना, listening and various types of activity which are involve in various, हम लोग डे टू डे लाइफ में जो करते हैं, तो ये सभी चीज क्या होता है, वर्ब में आता है, ठीक है ना। तो अभी मैं टीचिंग कर रहा हूं आप लोगों को, तो ये भी एक तरीके का वर्ब हो गया, I am teaching, ठीक है ना। तो ये जो modal auxiliary, इसका मतलब मैंने क्या बताया आपको, इररेगुलर verbs. तो ये इररेगुलर verbs का मीनिंग क्या हो गया, इररेगुलर verbs ऐसे verbs होते हैं नॉर्मली अगर मैं बात करूं जो वर्ब के साथ में लगते हैं और वो हेल्प करते हैं ताकि कंस्ट्रक्शन हो सके। एक डेफिनेशन होता है इसका कि जो वर्ब जो होते हैं which helps in the construction of statement, कोई भी स्टेटमेंट को कंस्ट्रक्ट करने के लिए अगर जो चीज जो होती है, जो चीज हेल्प कर रही है वर्ब को। फॉर एग्जांपल अगर रनिंग है, ठीक है ना, फॉर एग्जांपल एक लड़का है भाग रहा है, ठीक है ना, ए बॉय is running. अगर मैं एक स्टेटमेंट लिखता हूं ए बॉय is running, तो बॉय is running के पीछे मैंने क्या लिखा, इज, ठीक है ना, ए बॉय तो आपका चलो नाउन हो गया, बॉय नाउन हो गया, तो ए बॉय is running, तो यहां पे अगर ये रनिंग है तो उसके आगे इज मैं लगा रहा हूं, that's why ये जो इज हो जाएगा आपका ये इरेगुलर verbs में आ जाएगा। मतलब ये भी एक तरीके का वर्ब है जो कि क्या कर रहा है आपको कंस्ट्रक्ट करने के लिए, क्योंकि अगर मैं सीधा लिखता है कि ए बॉय रनिंग is नहीं लिखता तो आपका स्टेटमेंट गलत हो जाता और कुछ सेंस नहीं बनता, यानी कि कुछ मीनिंग ही नहीं बनता। ए बॉय रनिंग, क्या ए बॉय रनिंग, कुछ नहीं होता है, ए बॉय is running. तो यहां पे क्या हो रहा है कि जो इरेगुलर verbs है जो वर्ब के साथ लग रहे हैं और वो इरेगुलर verbs है जो कि आपके स्टेटमेंट को कंस्ट्रक्ट करने के लिए, स्टेटमेंट को बनाने के लिए हेल्प कर रहे हैं, that is the meaning of modal auxiliary और we can say irregular verbs. अब इसके एग्जांपल क्या क्या होते हैं, एक तो मैंने आपको इज बता दिया, वैसे ही there are so many types of example which are considered as irregular verbs और we can directly call it as modulary auxiliary, modal auxiliary, ठीक है। अब इसकी बात कर रहे थे कौन कौन से टाइप के यहाँ पे, अ, इरेगुलर verbs होते हैं जिसको हम लोग modal auxiliary बोलते हैं। जैसे कि एग्जांपल यहाँ पे मैं लिखता हूँ, ये आप लोग भी अपने नोटबुक में लिख लेना, अगर या फिर स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो डायरेक्टली। तो example are that is is, are, ठीक है ना, ऐसे बहुत सारे आपने देखा होगा वर्ड is, are, was, ठीक है ना, वॉज हो गया, वेयर हो गया, तो ये सब जो टाइप के एग्जाम्पल है, हैज, फिर हैव हो गया, फिर हैड हो गया, ये सब आपने देखा होगा, करेक्ट है। और उसके बाद बात करें डू होता है, डिड है, डज है, ठीक है, फिर शॉल है, ठीक है ना, शुड है। तो ये सब जो टाइप के वर्ड्स होते हैं दोस्तों, और भी बहुत सारे एक्सेट्रा मैं बात करूंगा, अभी मैं लिखने जाऊंगा तो हमारा बोर्ड भी खत्म हो जाएगा। तो there are so many verb, ठीक है, जो क्या होता है verbs के जस्ट पहले लगता है, एंड वो क्या करता है स्टेटमेंट को कंस्ट्रक्ट करने के लिए, यानी स्टेटमेंट को पूरा बनाने के लिए, मीनिंगफुल सेंटेंस बनाने के लिए हेल्प करता है। तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इरेगुलर verbs बोलते हैं, और उसको इन शॉर्ट मेन स्टेटमेंट में बोला जाता है modal auxiliary. उम्मीद करता हूं कि वर्ब क्या होता है ये मैंने आपको पहले बता दिया, अब modal auxiliary क्या होता है ये मैंने बता दिया। अब मैं बात करूंगा कि कैसे वर्ब और modal auxiliary ये दोनों को एक साथ लिख के हम लोग कैसे स्टेटमेंट बना सकते हैं, ये मैं आपको बनाने, बताने वाला हूं, ठीक है। तो एग्जाम्पल्स हम लोग डिस्कस करेंगे। उम्मीद करता हूं कि ये आपने modal auxiliary क्या होता है और इरेगुलर verbs क्या होते हैं ये आपको समझ में आ गया, करेक्ट है। अब बात कर लेते हैं हम लोग डायरेक्टली जो कि हमारा एक्चुअल टॉपिक है, क्योंकि ये तो मैंने आपको बेसिक बताया अभी, ठीक है ना। अब हमारा एक्चुअल टॉपिक शुरू हो रहा है जो कि हमारा वर्ब प्लस modal auxiliary. अगर मेरा वर्ब हो और modal auxiliary को एक साथ प्लस करके लिखना है तो हम लोग कैसे लिखेंगे। Let suppose I am taking one example here, that is, एक लेता हूं मैं, she is ringing the bell, she is ringing the bell. यहां पे आप देखोगे तो वर्ब की तरह सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है वर्ब क्या है यहां पे। अगर for example let suppose it is a statement which are given in your examination paper, question paper में दिया होगा, तो आप ये जो रिंगिंग वर्ड है इसको क्या करोगे, अंडरलाइन करोगे, क्योंकि ये वर्ब है।
कोई पूछता है आपको कि चलो बताओ बेटा कि इसमें वर्ब क्या है, पता लगाओ, वर्ब क्या है पता लगाओ, तो आप क्या बोलोगे कि रिंगिंग is my verb, क्योंकि रिंग हो रहा है वो एक्शन हो रहा है, तो ये क्या हो गया, एक वर्ब हो गया। लेकिन वही आपको कोई अगर क्वेश्चन पूछता है बेटा बताओ कि what is the irregular verb here, या फिर modal auxiliary क्या है इसमें बताओ, तो आप सीधा सीधा हाईलाइट कर देना कि इज जो है वो क्या है आपका modal auxiliary है। क्यों? क्योंकि इज के वजह से आपका जो स्टेटमेंट है वो कन्वर्ट हो रहा है। कि अगर फॉर एग्जाम्पल let suppose मैं अगर बात करूं इज नहीं होता, ठीक है ना, ये जो इज है वो नहीं होता, तो हम लोग कैसे पढ़ते हैं, she ringing the bell. तो she ringing the bell कोई मीनिंग सेंस नहीं बन रहा है, यहाँ पे कुछ मीनिंग ही नहीं बन रहा है। She ringing the bell मतलब क्या, कुछ नहीं। लेकिन जैसे ही मैंने यहाँ पे इज लगा दिया तो मैं क्या बोलूंगा, she is ringing the bell, यहाँ पे एक स्टेटमेंट बन रहा है। That's why यहाँ पे इज मेरा क्या हो जाएगा, that is modal auxiliary बन जाएगा। ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछ सकता है, मतलब ये नहीं लेकिन ऐसे टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछेंगे। एक स्टेटमेंट दिया रहेगा लंबा चौड़ा, उसमें आपको पूछेगा कि find out the modal auxiliary verbs, तो आपको वहां पे हेडलाइन करना है, अंडरलाइन करना है और फाइंड आउट करके लिखना है modal auxiliary के बारे में। ओके, तो ये तो आपको समझ में आ गया। और एग्जांपल लेते हैं यहाँ पे, let's suppose I am taking one more example here, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लिखता हूं पीपल, ठीक है ना, यहाँ पे तो मैंने शी एक वर्ड that is एक सिंगुलर है, ठीक है। तो अब मैं बात करता हूं पीपल के बारे में, बहुत सारे लोग हैं, तो पीपल अगर मुझे बेल बजाना है, क्योंकि she is ringing the bell मतलब एक लड़की एक बेल बजा रही है, ये तो समझ में आ गया, ठीक है ना। अब पीपल आ गए तो पीपल के लिए मैं क्या यूज करूंगा, पीपल are, is नहीं यूज कर सकता, यहां पे वो चेंज हो जाएगा, आर हो जाएगा, क्योंकि there are so many peoples and if there are more than one people तो हम लोग क्या यूज करते हैं, आर यूज करते हैं। ये बेसिक Grammar है दोस्तों, ठीक है ना। तो ये हम लोग धीरे धीरे आगे जैसे बढ़ेंगे हमारे लेक्चर्स में, ये सभी चीज आप हमारे साथ पढ़ते जाओगे तो आपका जो इंग्लिश स्पीकिंग है ना वो भी स्ट्रांग होता जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि basic grammar and basic English speaking course जो होता है नॉर्मली मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। यहाँ पे बहुत सारे मार्केट में अवेलेबल है जो कि एक तरीके से अपना पेड कोर्स बेचते हैं। नॉर्मली मुझे यहाँ पे पेड कोर्स से मतलब नहीं है, नॉर्मली मैं आपको बताऊंगा, आप यही सिर्फ देखो इंग्लिश के लेक्चर जब भी वीक में एक बार भी आए वो भी देखो, तो आपको बहुत सारी चीजें सीखने मिलेगी। और आप कोशिश जब करोगे, प्रैक्टिस करोगे और घर पे एक दूसरे से बात करने की कोशिश करोगे, आपके भाई बहन से, आपके फादर मदर से या फिर आपके फ्रेंड से, तो आपका कन्वर्सेशन भी स्ट्रांग होता जाएगा। एंड नॉर्मली आपको बेसिक जो इंग्लिश बोलना है दोस्तों वो आ जाएगा और एक कॉन्फिडेंस बूस्टअप हो जाएगा। तो जरूर से देखना इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा एंड आगे के भी। तो यहां पे हम बात करेंगे शी के लिए मैंने is use किया, पीपल के लिए मैं क्या यूज करूंगा, पीपल are, क्या बोलूंगा अभी पीपल के आगे क्या लिखूंगा, अब पीपल are मैंने यूज किया तो इसके लिए मैंने आर यूज कर दिया। लेकिन पीपल are अगर फॉर एग्जांपल रिंग नहीं कर रहा मुझे, for example people are playing, मैं बात करूंगा people are playing in the ground, people are playing in the ground. तो यहां पे भी सेम चीज अप्लाई होता है। अगर यहां पे मैंने बोला कि कुछ पीपल है, कुछ लोग हैं यहां पे जो क्या कर रहे हैं, ग्राउंड में खेल रहे हैं, तो मैंने क्या लिखा, people are playing in the ground. Okay, तो प्लेइंग मेरा यहां पे क्या है, वर्ब है, उसके आगे जस्ट लगने वाला जो चीज है जो कि हेल्प कर रहा है स्टेटमेंट बनने के लिए, तो ये जो आर होगा अगेन क्या होगा, मेरा modal auxiliary होगा। क्लियर है फ्रेंड्स, समझ में आ गया? तो यही दोस्तों हमारे एग्जांपल से और भी एक दो एग्जांपल्स मैं आपको करा दूंगा ताकि आप लोगों को और ज्यादा क्लियर हो जाए। उम्मीद करता हूं कि क्या होता है modal auxiliary और स्टेटमेंट में उसको कैसे फाइंड आउट किया जाता है, और या फिर आपको दिया भी रहेगा तो आप स्टेटमेंट कैसे फॉर्म कर सकते हो, ये आपको चीज समझ में आ रही होगी। और एक दो एग्जाम्पल्स यहाँ पे ले लेते हैं हम लोग, that is अभी रिंगिंग का एग्जांपल लिया था, तो रिंगिंग का एग्जांपल अगर मैं लूं यहां पे, तो एक और एग्जांपल है people had rung the bell, people had rung the bell. अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका हिंदी में अगर मैं मीनिंग बताऊं कि लोगों ने यहां पे जो बेल है उसको बजाया था, मतलब क्या हो गया, ये पास्ट में चला गया, ठीक है ना, रंग आ गया। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में एग्जांपल बताया, रिंग का पास्ट क्या होता है, रंग होता है। तो पीपल ने यहां पे क्या किया, रंग, और हैड यूज कर लिया, इसका मतलब ये थोड़ा पास्ट में चला गया, ठीक है ना, have had has पता है आपको। तो ये हैड जो है ये पास्ट में चला गया, मतलब पीपल ने यहां पे रंग किया था बेल को। तो यहां पे हैड is nothing but यहां पे अगेन ये क्या हो गया, modal auxiliary हो गया, रंग हो गया आपका वर्ब, ठीक है। तो यही आपका modal auxiliary और ये वर्ब प्लस करके हमारा जो टॉपिक है वो बना रहा है और आपका स्टेटमेंट बन रहा है। क्लियर है? उम्मीद करता हूं कि ये भी टॉपिक्स आपको समझ में आ गया रहेगा। और एक चीज अगर मैं आपको बताऊं यहां पे कि ये इतने एग्जांपल्स पढ़ने के बाद हम लोग को एक चीज क्या रियलाइज हुआ कि विदाउट modal auxiliary या फिर विदाउट हम लोग इरेगुलर वर्ब जिसको बोलते हैं, एमए जिसको बोलते हैं modal auxiliary, इसके बिना कोई भी स्टेटमेंट का फॉर्मेशन होना इंपॉसिबल है फॉर वर्ब, ठीक है ना। अगर वो स्टेटमेंट में वर्ब है और modal auxiliary नहीं है तो it is not possible to construct any statement correctly, ठीक है ना। ये आपको याद रखना है कि हम लोग प्रॉपर स्टेटमेंट नहीं बना सकते। जैसे कि इसी के लिए अगर मैं बना दूंगा, ठीक है, हैड निकाल दिया मैंने, तो पीपल रंग द बेल, तो एक सेंस नहीं बन रहा है। जैसे मैंने बात किया तो बहुत एग्जांपल है कि पीपल आर रनिंग फास्ट, तो लोग जो है भाग रहे हैं तेज, ठीक है। तो रनिंग यहां पे हो गया मेरा that is verb, and are मैंने यूज कर लिया, इसका मतलब क्या हो गया, ये हो गया मेरा modal auxiliary. अगर मैं बात करूं आर के जगह पे हटा के डायरेक्टली अगर मैं बोलूं पीपल रनिंग फास्ट, तो पीपल रनिंग फास्ट कोई सेंस नहीं बना, इसके लिए हम लोग आर यूज किए वहां पे, पीपल आर रनिंग फास्ट, तो that's why हम लोग बोल सकते हैं कि without any modal auxiliary verb we can construct any statement correctly, कोई सेंस नहीं बनेगा। तो उम्मीद करता हूं कि ये भी चीज आपको समझ में आ गया होगा। And last but not the least दोस्तों, ये तो टॉपिक आपको क्लियर हो गया। एक कुछ ऐसा ट्रिक्स बताने वाला हूं, कुछ ऐसा मैं आपको याद करने के लिए बताने वाला हूं कि आपको ये बहुत हेल्प करेगा modal auxiliary के लिए भी, साथ ही में आपके बेसिक इंग्लिश स्पीकिंग के लिए भी, ठीक है। तो ये चीज बहुत ध्यान से देखना दोस्तों, ये लास्ट टॉपिक है हमारा इस पर्टिकुलर लेक्चर का, जो कि आप लोग ध्यान दोगे, ठीक है। ओके, तो लेट्स सपोज मैं बात करूं यहां पे, ठीक है, लेट्स राइट डाउन here कि अगर हम आई यूज करते हैं, ठीक है ना, अगर मेरा स्टेटमेंट में आई है, ठीक है, तो अगर मैं आई यूज कर रहा हूं दोस्तों, तो हमेशा नॉर्मली हम लोग आई के आगे क्या लगाते हैं, आई। अभी नॉर्मली मैं आपको लिख के दिखाऊंगा, दैट इज हम लोग लगाते हैं आई हैव, या फिर हम लोग लगाते हैं I am, या फिर डिड, ठीक है ना, ये सब स्टेटमेंट लगाते हैं, डिड लगाते हैं, डू लगाते हैं, वॉज लगाते हैं, कैन लगाते हैं दोस्तों, कुड लगाते हैं, ठीक है ना। ये सभी जो स्टेटमेंट होता है, शॉल, शुड, ठीक है, और भी बहुत सारे होते हैं, मैं आपको लिखाऊंगा यहाँ पे, ऑल, शुड, ठीक है ना, एक्सेट्रा यहाँ पे। तो अगर मैं बात करूं, ये मैंने क्यों लिखा यहाँ पे, तो अगर for example if you try to say something in English, ठीक है ना, आपको अगर इंग्लिश में कुछ बात करना है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं, मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स, उनको एक कंफर्ट नहीं होता, उनको पता ही नहीं होता कि ये जो Grammar आप पढ़ते हो ना, यही तो सबसे बेसिक चीज है। अगर आपको Grammar पता है तो आप इंग्लिश स्पीकिंग करने के लिए आराम से कर सकते हो, करेक्ट है, क्योंकि लोग को बेसिक Grammar आता नहीं है, दैट्स वाई वो लोग क्या करते हैं, डरते हैं इंग्लिश बोलने के लिए, क्योंकि अगर उनको बेसिक Grammar ही नहीं पता है कि हैव कब यूज करना है, हैड कब यूज करना है, दे कब यूज करना है, वेयर कब यूज करना है, वॉज कब यूज करना है, तो वो लोग डरेंगे इंग्लिश बोलने से एंड वो कभी प्रैक्टिस नहीं करेंगे डर के मारे एंड को भी जिंदगी में इंग्लिश नहीं बोल पाएंगे। That's why यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये होता है कि आपको पता होना चाहिए कि आई के आगे ये सब चीज क्या लगता है। बहुत सारे बुक्स अवेलेबल है मार्केट में, आप रेफर करते हो, लेकिन हम लोग को वो पढ़ने में जो है इतना मजा नहीं आता जितना कि आपको सुनने में मजा आता है। ठीक है, तो let's suppose I am taking example here कि अगर मैं बात करूं, मैं बोलूंगा I have something, मैं जो भी मैं स्टेटमेंट में बताऊंगा नहीं, लेकिन आप एग्जांपल कंसीडर कर लेना। I have something, I am a boy. तो मैं नॉर्मली क्या करता हूं, ये एम जो है सबसे ज्यादा तो ये वर्ड लिखा हुआ है एम, ये स्पेसिफिकली I के लिए यूज करता है। कभी आपने सुना नहीं होगा ही एम, ठीक है ना। अगर मैं बात करूं यहाँ पे मैं लिख दूं ही एम, आपने नहीं सुना होगा। ये एम जो होता है हमेशा आई के साथ ही लगता है, I am, या फिर she am कभी नहीं लगता, आपने देखा नहीं होगा, दे हैम नहीं लगता है। तो हमेशा जो एम वर्ड है वो आई के साथ ही लगता है। तो ये बेसिक चीज है। अगर आप अपने बारे में कुछ बता रहे हो, I am a boy, I am twelve year old, I am something year old, ठीक है ना, I live in, तो ये सब जो आपका जो स्टेटमेंट होता है उसमें एम जो वर्ड लगता है वो हमेशा आई के साथ लगता है। ये सबसे बेसिक चीज मैंने बता दिया। उसके बाद अब जैसे हम बात कर रहे थे यहाँ पे कि I have हो गया, I am, I did, I do, I was, और नॉर्मली ये जो वर्ड्स है वो आई के साथ भी आप यूज कर सकते हो। एंड नॉर्मली एक और वर्ड होता है यहाँ पे आई के अलावा, that is ही और शी, ठीक है ना। यहाँ पे मैं आपको ये लिख के दिखा रहा हूं, that is I तो है ही आपका, that is I, ठीक है, आई या फिर आपका ही और शी, ये जो वर्ड्स है ये इसके साथ ये इतने सारे वर्ड्स लगते हैं एक्सेप्ट this M. मतलब आई के साथ सिर्फ एम लग सकता है और बाकी चीजें लग सकते हैं, लेकिन ही और शी के साथ ये बाकी वर्ड सब लग सकते हैं एक्सेप्ट the M. M को छोड़ के बाकी सब लिख सकते हैं। जैसे कि आई के साथ मैंने बताया have, am, did, so, was, can, could, I, I shall, ये मैं यूज कर सकता हूं। लेकिन whenever we are talking about he और शी, हमेशा हम लोग क्या यूज करते हैं, he have, he did, he do, he was, he can, she could, she shall, she should, she have, ये हम लोग यूज कर सकते हैं। कभी आपने एम के साथ नहीं सुना होगा कि ही एम या फिर she am, तो एम को छोड़ के बाकी सब चीज हम लोग ही के साथ या फिर शी के साथ यूज कर सकते हैं। ये सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने बता दिया। अब मैं बात करूंगा आई, ही और शी हो गया, और एक और इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे दे, ठीक है ना। ये दे के लिए भी बहुत ज्यादा यूज किया जाने वाला वर्ड है दे। हम लोग किसी और के बारे में बोलते हैं तो they have ऐसा बोलते हैं ना नॉर्मली, तो ये इसके लिए हम लोग क्या क्या यूज कर सकते हैं ये भी आपको मैं बता देता हूं। तो दे के साथ मेनली, मेनली हम लोग have use करते हैं, they have, had, did, ठीक है ना, डू, ठीक है, फिर वॉज, are, should, etcetera. ऐसे ही हम लोग बहुत सारा जो वर्ड है वो यूज कर सकते हैं। तो अगेन सेम दे हम लोग किसी ज्यादा लोग के ग्रुप ऑफ पीपल के बारे में बताते हैं, they are playing cricket, ठीक है ना, uh, तो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं they was in my school, तो हम लोग बोल सकते हैं sir they have, they had, they did, they do, they was, they are, they should, etcetera, they shall. तो ऐसे बहुत सारे चीज जो है हम लोग नॉर्मली हम लोग यूज कर सकते हैं by using this particular types of helping verbs. ये जो क्या है, helping verb is nothing but irregular verbs की ही बात कर रहा हूं यहाँ पे मैं, जो आपके modal auxiliary है, ठीक है ना। ये सब जो हम लोग बात करें दोस्तों, ये क्या है, आपके modal auxiliary है जो कि आपके वर्ब के साथ लगते हैं ताकि आपका जो स्टेटमेंट है उसका जो कंस्ट्रक्शन है वो करेक्ट हो सके। करेक्ट है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि ये पर्टिकुलर चीज समझ में आ गया होगा। एंड एक छोटा सा टॉपिक वही है, मैं आपको ये जो आई या फिर जो ही और शी और दे है इसके साथ यहाँ पे एक पर्टिकुलर चीज बता रहा हूं कि हमेशा आपको याद रखना है कि कभी भी आप, ठीक है, मार्कर चेंज कर लेते हैं, ठीक है। कभी भी आप अगर आई यूज कर रहे हो तो मेनली आप सबसे ज्यादा जो यूज करोगे, ठीक है ना, यहाँ पे मैं लिख के दिखाता हूं आई, ठीक है। तो आई के साथ जब भी, भी आप मेनली आई जब यूज करते हो, सबसे ज्यादा आप यूज करने वाले जो चीज है वो है एम, ठीक है, I have या फिर I had, ये तीन चीज आप सबसे ज्यादा यूज करते हो कोई भी स्टेटमेंट बनाने के लिए, ठीक है। तो I am, I have या फिर I had, ये सबसे ज्यादा यूज होता है। उसके आगे आप जो भी स्टेटमेंट बनाना चाहते हो आप बना सकते हो। उसके बाद मैं बात करूंगा यहाँ पे ही और शी की, ठीक है। तो ही और शी के बारे में बात करें अगर, तो ही और शी के केस में भी सबसे ज्यादा जो यूज होने वाला जो चीज है वो है हैज या फिर हम लोग बात करेंगे यहाँ पे हैड, ठीक है ना। हम लोग एक फर्क आपको बताता हूं, हम लोग कभी भी ही और शी के लिए हैव यूज नहीं करते। आपने कभी भी नोटिस नहीं किया होगा ही हैज, ठीक है ना, ही she have. तो नॉर्मली हम लोग हैज और हैड, क्योंकि यहाँ पे हम लोग बहुत सारे यहाँ पे बात करते हैं तो हैज हैड यूज होता है और नॉर्मली हैव जल्दी यूज नहीं करते हैं। And last but not the least यहाँ पे हम बात करेंगे दे की, तो दे के लिए भी हम लोग मेनली जो यूज करते हैं वो यूज करते हैं they have या फिर they had use करते हैं। एंड कभी भी मेनली हम लोग इसके हिसाब से यूज करते हैं they have, they had. And ये डिपेंड करता है कि कौन सा टाइप का टेंस चल रहा है, पास्ट टेंस चल रहा है, प्रेजेंट टेंस चल रहा है, फ्यूचर टेंस चल रहा है, पास्ट पार्टिसिपल चल रहा है, जो भी टेंस चल रहा है उसके हिसाब से ये सब चीजें मैटर करेगी। उम्मीद करता हूं कि ये जो हमने आपको बताने की कोशिश की है, जस्ट एक बेसिक नॉलेज देने की कोशिश की है। सबसे इंपॉर्टेंटली हम लोग ने क्या पढ़ा, एक क्विक रिव्यू आपको दे देता हूं कि सबसे पहले हमने आपको बताया कि वर्ब क्या होता है, verbs के वहां पे फॉर्म्स कौन कौन से वो आपको बताया। साथ में बताया आपको modal auxiliary क्या होता है, जिसको इरेगुलर verbs बोलते हैं, एंड ये कैसे हम लोग इसको लिख पाते हैं, तो ये मैंने आपको बताया कौन कौन से एग्जाम्पल्स होते हैं वो बताया। साथ ही में जब भी modal auxiliary और हेल्पिंग आपका जो verbs है ये दोनों को साथ में लिख के स्टेटमेंट कैसे बनाना है और कैसे आइडेंटिफाई करना है ये भी आपको बताया। And last but not the least जो आपको मैंने अभी बताया, ये आपको बेसिक यूज करना आना चाहिए कि ये सब जो modal auxiliary verbs है ये आपको कैसे कहाँ यूज करना है, किसके साथ क्या यूज करना है, आई के साथ, ही और शी के साथ, दे के साथ क्या यूज करना है, ये आपको यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बेसिक बताने की कोशिश की। उम्मीद करता हूँ ये थोड़ा तो आपको हेल्प करेगा। एंड यही चीज को आप जब कंसिडर करोगे और अपने प्रैक्टिकल लाइफ में इसको यूज करोगे, बोलने की कोशिश करोगे, लिखने की कोशिश करोगे, तो जरूर से आपको हेल्प मिलेगा। उम्मीद करता हूँ कि ये पर्टिकुलर चीज आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो आज के लिए हमारा जो इंग्लिश का लेक्चर है यहीं पर मैं स्टॉप करता हूँ, जिसमें आपके लिए बहुत ही मेहनत करके कुछ चीजें मैंने ढूंढ के निकाली है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज पसंद आया दोस्तों। ऐसे ही इसी प्रकार हम आपको हर हफ्ते एक वीडियो इंग्लिश का जरूर से देते रहेंगे, जिसमें आपको बहुत सारी बेसिक चीजें सिखाऊंगा। साथ ही मैं कोशिश करूंगा कि आपको इंग्लिश स्पीकिंग की रास्ते पे भी लेके चलूं, ताकि आप जब प्रैक्टिस करो और उसको सीख के जब बोलो तो आप जरूर से एक ना एक दिन परफेक्टली इंग्लिश बोल पाओ। क्लियर है फ्रेंड्स? तो उम्मीद करता हूं कि हमारा आज का lecture video आपको यूजफुल लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को फटाफट से शेयर करो एंड बता दो कि इंग्लिश का लेक्चर वापस आ गया है यहाँ पे grammer का lecture video, तो फटाफट से सभी फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को शेयर कर देना। एंड दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.